Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूँ आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 747। आज की तारीख है 14 अगस्त 2020। हमारे दो चैनल्स हैं पिनैकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो के एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब था गुजरात। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, रूस द्वारा लॉन्च किए गए विश्व के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को क्या नाम दिया गया है? तो इसका सही जवाब था स्पुतनिक 5। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। संयुक्त राज्य अमेरिका में उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार चुनी गई पहली भारतीय अमेरिकी कौन बन गई है? तो इसका सही जवाब है option number B, Kamala Harris. America राष्ट्रपति चुनावों में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बिडेन ने घोषणा की है कि सीनेटर कमला हैरिस डेमोक्रेटिक्स की ओर से उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार होंगी। 55 साल की कमला हैरिस कैलिफोर्निया से अमेरिकी सीनेट है। सीनेट में चुनी जाने वाली वह प्रांत की पहली अश्वेत एवं एशियाई सदस्य है। अमेरिका के इतिहास में यह पहली बार होगा जब एक अश्वेत भारतीय अमेरिकी महिला उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार की दौड़ में शामिल होंगी। डेमोक्रेटिक पार्टी की सदस्य 55 वर्षीय कमला हैरिस एक अमेरिकी राजनेता और एक वकील है जो कि वर्ष 2017 से अमेरिका के कैलिफोर्निया से सीनेटर के रूप में सेवा कर रही हैं। कमला हैरिस ने वर्ष 2010 से 2014 के बीच कैलिफोर्निया के अटॉर्नी जनरल के रूप में कार्य किया था। कैलिफोर्निया के अटॉर्नी जनरल के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त करने के बाद नवंबर 2016 में कमला हैरिस ने अमेरिका सीनेट के रूप में चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। यह आप उन्हें फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो भारतीय नौसेना ने हाल ही में अंडमान और निकोबार द्वीप के पास किस देश के साथ एक पैसेज एक्सरसाइज किया है? तो इसका सही जवाब है अमेरिका। बात करें यूएसए की तो इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी और करेंसी है यूएस डॉलर। अगला प्रश्न है, रॉकेट इंजन रमन का सफल परीक्षण करने वाली पहली भारतीय निजी कंपनी कौन सी है? तो इसका सही जवाब है option number C, Skyroot Aerospace. एक space tech startup Skyroot Aerospace ने अपर स्टेज के रॉकेट इंजन रमन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इसके साथ स्काईरूट एरोस्पेस एक होम ग्रोन रॉकेट इंजन बनाने की क्षमता दिखाने वाली पहली भारतीय निजी फर्म बन गई है। रमन एक थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट इंजन है जिसका नाम नोबेल पुरस्कार विजेता सीवी रमन के नाम पर रखा गया है। स्काईरूट एरोस्पेस ने जल्द ही अपने पहले रॉकेट को लॉन्च करने की उम्मीद जताई है जो दिसंबर 2021 तक 250 से 700 किलोग्राम के उपग्रह को पृथ्वी की निचली कक्षा में पहुँचा सकता है। जून 2020 में अंतरिक्ष में निजी कंपनी की भागीदारी को केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी के बाद निजी संस्था के लिए अब यह संभव हो गया है। अगला प्रश्न है, steel authority of India limited SAIL की पहली महिला अध्यक्ष कौन होंगी? तो इसका सही जवाब है option number C, Soma Mondal. सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड ने सोमा मोंडल को भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड सेल के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना है। कैबिनेट की नियुक्ति समिति की मंजूरी के बाद वह सार्वजनिक क्षेत्र की स्टील की पहली महिला चेयरपर्सन बन जाएँगी। वह दुनिया में स्टील कंपनी का नेतृत्व करने वाली पहली महिला भी बनेंगी। मोंडल ने सितंबर 2018 में सेल के निदेशक वाणिज्यिक के रूप में पदभार संभाला था। इससे पहले वह नालको भुवनेश्वर की निदेशक थी। वे नालको की भी पहली महिला निदेशक। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो इंडिया के न्यू सीएजी कौन बने हैं? जीसी मुर्मू। और जम्मू एंड कश्मीर के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने हैं? मनोज सिन्हा। अगला प्रश्न है, वित्तीय सहायता के लिए कौन सा राज्य अरुणोदय योजना लॉन्च करेगा? तो इसका सही जवाब है option number A, Assam. Assam सरकार ने राज्य के लगभग 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने के उद्देश्य से 2 अक्टूबर से अरुणोदय योजना लागू करने के लिए पूरी तरह तैयार है। इस योजना के तहत आवश्यक वस्तुएँ खरीदने के लिए पात्र परिवारों को 830 रुपए प्रति महीने दिए जाएँगे। असम में यह सबसे बड़ी प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना होगी। इस योजना से प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र के 15 से 17 हजार परिवारों को लाभ पहुंचेगा। अरुणोदय योजना के लिए असम सरकार 210 करोड़ रुपए प्रति महीने वहन करेगी। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो किस राज्य ने अपने पोबा रिजर्व फॉरेस्ट को वन्य जीव अभयारण्य के रूप में अपग्रेड करने की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब है असम। बात करें असम की तो इसकी फोक डांस में आता है Bihu. UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park. National parks की बात करें तो इसमें आता है Kaziranga national park, Manas national park, Rajiv Gandhi national park, Orang national park और डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। असम की कैपिटल है डिसपुर, गवर्नर है जगदीश मुखी और सीएम है सर्बानंदा सोनोवाल। अगला प्रश्न है, वॉल्टर मार्टोस ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इसका सही जवाब है option number B, Peru. Peru के राष्ट्रपति पेरू गणराज्य मार्टिन विजकारा ने देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में वॉल्टर रोजन मार्टोस रुइज पूर्व रक्षा मंत्री और सेवानिवृत्त सेना अध्यक्ष नियुक्त किया। उन्होंने पेड्रो कैट्रियानो की जगह ली। पेड्रो कैट्रियानो को 15 जुलाई को पेरू के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई थी।
कांग्रेस ने हाल ही में उनके नेतृत्व में मंत्री स्तरीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुरोध किए गए विश्वास मत को खारिज कर दिया था। यह आप उन्हें फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो मोहम्मद औलद बिलाल को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब था मौरितानिया। बात करें पेरू की तो इसकी कैपिटल है लीमा और करेंसी है पेरुवियन सोल। अगला प्रश्न है, खोजी पत्रकारिता के लिए Asian College of Journalism ACJ award 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Nitin Sethi. पत्रकार नितिन सेठी और शिव सहाय सिंह को क्रमश खोजी पत्रकारिता के लिए Asian College of Journalism ACJ award 2019 और सोशल इम्पैक्ट जर्नलिज्म के लिए केपी नारायण कुमार मेमोरियल अवार्ड का विजेता घोषित किया गया। यह पुरस्कार विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO की मुख्य वैज्ञानिक सौम्य स्वामीनाथन द्वारा 2021 की क्लास के उद्घाटन पर एक वर्चुअल समारोह के दौरान प्रदान किए गए। नितिन सेठी हफिंगटन पोस्ट में पत्रकार हैं। उन्होंने द हफिंगटन पोस्ट इंडिया द्वारा प्रकाशित पैसा पॉलिटिक्स नामक अपनी छह भाग वाली श्रृंखला के लिए यह पुरस्कार जीता। शिव सहाय सिंह द हिंदू में पत्रकार हैं। उन्हें द हिंदू में प्रकाशित death by digital exclusion on faculty public distribution system in Jharkhand नामक कहानी के लिए पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंध अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Pramod Bhasin. Pramod Bhasin को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंध अनुसंधान परिषद ICRIER के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। वह वर्तमान में ICRIER में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के उपाध्यक्ष हैं। वह ईशर जज आलूवालिया का स्थान लेंगे, जिन्होंने स्वास्थ्य कारणों से पद छोड़ दिया है। ईशर इस पद पर 15 साल से थे। वह चेयरपर्सन एमिरेट्स के रूप में जारी रहेंगी। विशेष रूप से परिषद में उनके असाधारण योगदान को सम्मानित करने के लिए बनाई गई स्थिति। यह आप उन्हें फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो सीबीएसई के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? मनोज आहूजा। और UPSC के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? प्रदीप कुमार जोशी। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कोविड 19 वायरस को विघटित करने के लिए किस माइक्रोवेव डिवाइस का अनावरण किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, अतुल्य। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग और सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री नितिन गडकरी ने एक माइक्रोवेव डिवाइस का अनावरण किया है, जिसे अतुल्य कहा गया है, जो किसी भी परिसर को केवल 30 सेकंड में कीटाणु रहित कर सकता है। डिवाइस का उपयोग घर और कार्यालय के फर्नीचर, बेड, नए बक्से और यहाँ तक कि बक्से की सामग्री सहित सतह क्षेत्रों के अलावा पाँच मीटर क्षेत्र तक किसी भी परिसर को कीटाणु रहित करने के लिए किया जा सकता है। डिवाइस को एमएसएमई के तत्वावधान में पूरी तरह से भारत में निर्मित किया गया है। यह डिवाइस 56 से 60 डिग्री सेल्सियस तापमान में विभेदक हीटिंग की मदद से कोविड 19 वायरस को विघटित करने में सक्षम है। अगला प्रश्न है, महिलाओं के वैश्विक विकास और समृद्धि WGDP पहल के तहत किस भारतीय ट्रस्ट ने USAID के साथ भागीदारी की है? तो इसका सही जवाब है option number B, Reliance Foundation. Reliance Foundation ने अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी USAID और WGDP के साथ साझेदारी की है। रिलायंस फाउंडेशन द्वारा जारी एक बयान के मुताबिक इस साझेदारी की घोषणा महिलाओं के वैश्विक विकास एवं समृद्धि WGDP के एक कार्यक्रम में की गई। इस कार्यक्रम में अमेरिकी राष्ट्रपति की बेटी इवांका ट्रंप विशेष अतिथि के तौर पर मौजूद थी। डोनाल्ड ट्रंप ने 2019 में दुनिया भर में महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए WGDP पहल की शुरुआत की थी। इस पहल के तहत रिलायंस फाउंडेशन और USAID साथ मिलकर काम करेंगे। अगला प्रश्न है, वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड CBDT द्वारा प्रत्यक्ष करों में कई बड़े कर सुधार किए गए हैं। इन सुधारों में कॉर्पोरेट टैक्स की दरों में 30% से 22% तक की कटौती, लाभांश वितरण कर को समाप्त करना और साथ ही नई विनिर्माण इकाइयों के लिए दरों में 15% तक की कमी शामिल है। यह नया प्लेटफॉर्म प्रत्यक्ष कर सुधारों को और भी आगे ले जाएगा और ईमानदार करदाताओं को पुरस्कृत भी करेगा। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड CBDT के अध्यक्ष है प्रमोद चंद्र मोदी। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। फर्स्ट इंडियन अमेरिकन जिसे वाइस प्रेसिडेंशियल रनिंग मेट के लिए चुना गया है कमला हैरिस को। फर्स्ट इंडियन प्राइवेट कंपनी जिसने रॉकेट इंजन रमन लॉन्च किया है स्काईरूट एरोस्पेस। सेल की पहली विमेन चेयरमैन कौन बनी है? सोमा मोंडल। अरुणोदय योजना कहाँ शुरू की गई है? असम में। वॉल्टर मार्टोस किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? पेरू के। ACJ अवार्ड 2019 किसे मिला है? नितिन सेठी को। Indian Council for Research on International Economic Relations के नए चेयरमैन कौन बने हैं? Pramod Bhasin. Microwave device to disinfect and disintegrate COVID 19 virus का नाम क्या रखा गया है? अतुल्य। WGDP के लिए किस फाउंडेशन ने USAID के साथ साझेदारी की है? रिलायंस फाउंडेशन ने। Transparent taxation honouring the honest का लॉन्च किसने किया है? नरेंद्र मोदी ने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, Steel Authority of India Limited SAIL की पहली महिला अध्यक्ष कौन होंगी? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका में उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार चुनी गई पहली भारतीय अमेरिकी कौन बन गई है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much.